नागरिकता संशोधन कानून और राष्ट्रीय नागरिकता रजिस्ट्रार के खिलाफ शाहीन बाग में प्रदर्शन काफी दिनों से जारी है। विरोध प्रदर्शन को खत्म कराने और कालिंदी कुंज शाहीन बाग सड़कों को खुलवाने की कई बार नाकाम कोशिशें भी की गई। अब इस मामले में सुप्रीम कोर्ट आज सुनवाई करेगा। तो आज का दिन बेहद खास माना जा रहा है। इस मामले में कोर्ट ने केंद्र, दिल्ली सरकार और पुलिस से जवाब भी मांगा था और इस मामले को लेकर आज सुनवाई होनी है। तो जिस तरीके से सीएए का विरोध किया जा रहा है, पिछले कई दिनों से चौसठ दिन हो गए हैं, जिसको लेकर लोग जो है वो काफी ज्यादा परेशान नजर आ रहे हैं। शाहीन बाग का रास्ता खुलवाने के लिए अर्जी भी दी गई है और इसको लेकर आज सुनवाई होनी है। सुप्रीम कोर्ट आज इस फैसले की सुनवाई करेगा। लीगल पैनल के साथ विधियां भी बनाई गई है। चौसठ दिनों से जारी है शाहीन बाग में ये धरना प्रदर्शन। तो क्या कोर्ट से समाधान निकलेगा, ये एक बड़ा सवाल है। सीए के विरोध में चल रहा है धरना प्रदर्शन। और इस खबर पे ज्यादा अपडेट के साथ दिल्ली से अमित दुबे हमारे साथ लाइव बने हुए हैं। अमित, आपसे जानना चाहेंगे कितने देर के बाद कोर्ट जो है इस मामले की सुनवाई करता हुआ नजर आएगा?
देखिए, अब से कुछ देर बाद जो है वो सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी है। खासतौर पे शाहीन बाग को लेके लोग जो है पहले से ही कोर्ट में लगातार दस्तक दे रहे हैं कि किस तरह से शाहीन बाग का जो अवरुद्ध पड़ा रास्ता, जो लगभग दो महीने से ज़्यादा का वक्त हो गया बंद पड़ा है, उसे खुलवाने के लिए।
जी।
अब यहाँ पे चूंकि लोगों को उम्मीद इसलिए है कि सुप्रीम कोर्ट डिसीजन दे सकता है, क्योंकि पिछली टिप्पणी टिप्पणी में सुप्रीम कोर्ट ने साफ किया था कि किसी भी मार्ग को आप अपने प्रदर्शन के लिए रोक नहीं सकते, यानी कोई मौलिक अधिकार नहीं है कि किसी की भी स्वतंत्रता में कोई भी बाधा डाली जाए, और ऐसे में प्रदर्शन हो सकता है, प्रदर्शन करना संवैधानिक अधिकार है, लेकिन रास्ता रोकना अनैतिक है।
बिल्कुल।
और इसे लेके जब सुप्रीम कोर्ट ने टिप्पणी की थी तो आज लोगों को उम्मीद है कि आज सुप्रीम कोर्ट जो है वो शाहीन बाग को लेके केंद्र सरकार को दिशा निर्देश दे सकता है, सुप्रीम सुप्रीम कोर्ट दिल्ली पुलिस को दिशा निर्देश दे सकता है कि कैसे रास्ता खाली कराया जाए। क्या शाहीन बाग के जो प्रदर्शनकारी हैं इन्हें अलग कोई जगह प्रदर्शन के लिए दी जाएगी, या सुप्रीम कोर्ट सीधा शाहीन बाग के लोगों से कहेगा कि कृपया रास्ता वो खाली करें और उसके बाद में कहीं और प्रदर्शन करें। तो कई सारी कड़ियां हैं कि सुप्रीम कोर्ट इसे लेके क्या कुछ कहता है, क्योंकि अब से दो से तीन सुनवाई जो है पिछली हो चुकी है, लेकिन कोर्ट ने अब तक जो है सिर्फ टिप्पणी की है, कोई भी आदेश या निर्देश नहीं दिया है। जी
जी बिल्कुल। तो क्या आदेश होता है वो देखने वाली बात होगी। पर आपने कहा कि क्या सुप्रीम कोर्ट अलग जगह भी दे सकता है, पर जिस तरीके से अमित रास्ते पे लोग धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, पूरे के पूरे चौसठ दिन हो गए हैं, जिस वजह से आम जनजीवन जो है वो बहुत ज्यादा अस्त व्यस्त हो गया। पर क्या लगता है आपको दूसरा जगह दे दिया जाएगा तो वहां पे भी ऐसे माहौल खड़े हो जाएंगे, क्योंकि ये चौसठ दिन में भी ये जो माहौल है वो शांत नहीं हो रहा है। इसका कोई अहम फैसला आना बहुत ज्यादा जरूरी है।
देखिए, दो बजे थी पिछली सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने जो दिल्ली चुनाव, दिल्ली में चुनाव हो रहा था उसका हवाला दिया था कि चुनाव के समय इस तरह के मसले की सुनवाई नहीं कर सकते और यही वजह थी कि सुप्रीम कोर्ट ने अपनी सिर्फ टिप्पणियां की थी कि किस तरह से शाहीन बाग को ए, मतलब रास्ता जो है वो रोका नहीं जा सकता है और उसके बाकायदा पुष्टि की थी कि किस तरह से प्रदर्शन हो सकता है और रास्ते को नहीं रोक सकते।
जी
लेकिन पिछली बार सुप्रीम कोर्ट ने जो दिल्ली विधानसभा चुनाव का हवाला दिया था, अब चुनाव हो चुका है, सरकार बन चुकी है, तो सुप्रीम कोर्ट स्वतंत्र है। सुप्रीम कोर्ट पहले भी स्वतंत्र था, लेकिन चुनाव की वजह से उसने अपना डिसीजन नहीं दिया। तो अब जब जब चूंकि चुनाव संपन्न हो चुके हैं, सरकार बन चुकी है, तो उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट आज अपना फैसला सुनाएगा। लेकिन सबसे बड़ी चीज की दोनों चीजें सुप्रीम कोर्ट ने कही, जिसकी मैं लगातार बात कर रहा हूं, चाहे प्रदर्शन की प्रदर्शन करना जो है वो संवैधानिक अधिकार है, प्रदर्शन किया जा सकता है। दूसरा, किसी भी मार्ग को अवरुद्ध नहीं किया जा सकता है, यानी जो सार्वजनिक स्थल है उन्हें अवरुद्ध नहीं किया जा सकता।
बिल्कुल
तो इस बीच दोनों के बीच में कॉम्बिनेशन को रख के आखिर सुप्रीम कोर्ट क्या कुछ डिसीजन देता है, देखना होगा। जी।
जी बिल्कुल अमित, आप इस खबर पे नजर बनाए रखें, आगे भी आपसे अपडेट लेंगे। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया तमाम अपडेट के लिए। तो आज का दिन बेहद खास है, कोर्ट से निकलेगा समाधान, ये एक बड़ा सवाल भी हो रहा है क्योंकि लगातार जिस तरीके से लोग धरना प्रदर्शन कर रहे हैं उससे आम जनजीवन जो है वो अस्त व्यस्त हो चुका है। तो प्रदर्शनकारी महिलाएं भी अपने पक्ष के लिए तैयार है और कुछ ही देर के बाद शाहीन बाग को लेकर फैसला सामने आ सकता है, जिसपे हमारी नजर बनी हुई है।